Bengaluru test match pitch report, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल लेकर के SPORTS TALK आपके पास में आ चुका है। क्या यहां पर स्पिनर्स एक बार फिर से जलवे बिखेरेंगे या फिर बल्लेबाजों का जलवा चलेगा, जैसे कि हमने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में देखा चिन्नास्वामी में गेंदबाजों के लिए बहुत मुश्किल होता है गेंदबाजी करना और ढाई सौ पौने तीन तीन सौ रन बन जाते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में चिन्नास्वामी में। क्या उसी तरीके से यहां पर बैटिंग पैराडाइज यानी कि बेल्टर विकेट है जहां पर कि बल्लेबाज मौज करेंगे, गेंदबाज की धुलाई होगी, या फिर टेस्ट मैच की यहां पर अलग कहानी रही है? तो कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो है, आखिरी तक जरूर देखिएगा और आपको पता चल जाएगा कि इस समय जो बेंगलुरु की पिच है वो कैसी है, किस तरीके से बिहेव करेगी, पास्ट में किस तरीके के इस पिच ने यहां पर रिकॉर्ड रहा है टेस्ट मैचेस का, और क्या यहां पर तीन स्पिनर्स के साथ में जाना फायदेमंद होगा या फिर तीन तेज गेंदबाजों के साथ में, तो ये मैं आपको बताऊंगा। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, और आप किस जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं आप हमें कमेंट करके भी जरूर बता सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं यार कि बेंगलुरु में इस समय जो पिच नजर आ रही है वो है तो बैटिंग विकेट, यानी कि यहां पर बल्लेबाज आपको रन बनाते हुए दिखेंगे, लेकिन चूंकि इससे पहले भी मैंने आपको बताया कि यहां पर बारिश होने की पूरी संभावना है, ओवरकास्ट कंडीशन है, और जब ओवरकास्ट कंडीशन होती है तो पिच में थोड़ी सी नमी होती है, ऐसे में गेंद स्विंग करती है, गेंद टप्पा खा करके सीम करती है, और गेंदबाज जो हैं वो यहां पर बढ़िया गेंदबाजी करते हुए भी दिख सकते हैं। अगर मान लीजिए कि तेज धूप हो और जिस तरीके की विकेट बनाई गई है, फिर तो बल्लेबाज आपको खूब रन बनाते हुए नजर आएंगे, लेकिन अगर जो फॉरकास्ट है शुरू के तीन दिन बारिश होने का, उसके हिसाब से यहां पर तेज गेंदबाजों का जलवा आपको देखने को मिल सकता है। यहां पर तेज गेंदबाज ओवरकास्ट कंडीशन का फायदा उठाते हुए आपको देख सकते हैं। वैसे ये बैटिंग पैराडाइज विकेट है, लेकिन चूंकि ऊपर बादल होंगे और विकेट में मॉइस्चर है, इससे आपको कहीं ना कहीं तेज गेंदबाजों की गेंद सीम और स्विंग करते हुए नजर आएगी। लेकिन अब तक का रिकॉर्ड क्या है, मतलब किस तरीके से यहां पर मैचेस में है, अगर पिछले चार मैचेस को देखें बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में, तो अब तक तीन मैचेस में वो टीम जीतने में सफल हुई है जिन्होंने टॉस जीत करके पहले बैटिंग की, यानी कि चौथी पारी में बैटिंग करना यहां पर बहुत मुश्किल हो जाता है, यानी कि बाद में स्पिनर्स को यह विकेट बहुत ज्यादा मदद करने लग जाती है। पांच दिन का टेस्ट मैच है, हर दिन विकेट का कंडीशन जो है वो बदलता है, हर दिन विकेट का जो बिहेवियर है वो चेंज होता है, और ऐसे में माना जाता है कि तीसरे दिन के बाद से यहां पर अच्छी खासी विकेट से टर्न आपको देखने को मिलती है, और इसीलिए ये आंकड़े भी हैं कि पिछले चार टेस्ट मैचेस में तीन दफा वो टीम जीती है जिन्होंने कि पहले बल्लेबाजी की है, और एक मैच यहां पर ड्रॉ भी समाप्त हुआ है। आखिरी टेस्ट मैच जो है वो भारतीय टीम ने यहां पर 2022 में खेला था श्रीलंका के खिलाफ में, डे नाइट टेस्ट मैच था, और टीम इंडिया पहली पारी में कुल मिलाकर के दो सौ बावन रन बनाकर के ऑल आउट हो गई थी पहली पारी में डे नाइट टेस्ट मैच में, और उसमें से आठ विकेट श्रीलंका के स्पिनर्स ने लिए थे। उस समय बारिश होने के कोई आसार नहीं थे। आठ विकेट स्पिनर्स ने लिए थे श्रीलंका के और अय्यर के बल्ले से बानवे रन निकले थे। लेकिन श्रीलंका की पूरी टीम अपनी पहली पारी में मात्र 100 रन बना करके, 109 रन बना करके ऑल आउट हो गई और जसप्रीत बुमराह ने कुल मिलाकर के पांच विकेट निकाले थे और बाकी जो आपके तीन विकेट हैं वो स्पिनर्स ने निकाले थे, जिसमें अश्विन भी थे, रविंद्र जाडेजा भी थे, अक्षर पटेल भी थे, लेकिन पांच विकेट निकाले थे जसप्रीत बुमराह ने। सेकेंड इनिंग में भारतीय टीम ने 300 से ज्यादा रन बना करके डिक्लेयर किया था और सेकेंड इनिंग में हमारे स्पिनर्स का जलवा चला था। हमारे स्पिनर्स ने कुल मिलाकर के छह विकेट निकाले थे, तीन विकेट जसप्रीत बुमराह के नाम थे। तो बाद में जाकर के यानी कि टेस्ट मैच के तीसरे चौथे दिन से यहां पर गेंद जो है वो टर्न करने लग जाती है। इससे पहले भी अगर जाएं 2018 में तो भारत और अफगानिस्तान के बीच में यहां पर पहला टेस्ट मैच जो अफगानिस्तान ने खेला था वो 2018 में बेंगलुरु में ही खेला गया था। भारतीय टीम इनिंग से वो मैच जीती थी। पहली पारी में टीम इंडिया ने 400 समथिंग बनाए थे। शिखर धवन के बल्ले से शतक आया था, मुरली विजय ने भी शतक जड़ा था और उसके बाद भारतीय स्पिनर्स का जलवा चला था। अश्विन ने पहली पारी में आकर के पांच या छह विकेट निकाले थे। सेकेंड इनिंग में आकर के रविंद्र जाडेजा ने चार विकेट निकाल दिए थे। तो उस टेस्ट मैच में तो भारतीय स्पिनर्स का बिल्कुल जलवा चला था क्योंकि एकदम ड्राई विकेट थी और मौसम जो है वो बहुत गर्म था बेंगलुरु में, काफी तेज धूप थी। लेकिन इस समय चूंकि फॉरकास्ट जो है वो बता रहा है कि भाई बारिश होने की पूरी संभावना है शुरू के तीन दिन, तो ऐसे में यकीनन तौर पर भारतीय टीम के जो कप्तान हैं रोहित शर्मा, वो तीन तेज गेंदबाजों के साथ में जाना प्रेफर करेंगे इस विकेट पर। न्यूजीलैंड के भी कप्तान तीन तेज गेंदबाजों के साथ में जाना प्रेफर करेंगे। दो स्पिनर हमारे पास में अश्विन और जाडेजा खेलते हुए नजर आएंगे। ओवरकास्ट कंडीशन होने की वजह से यहां पर शुरुआती दिनों में तेज गेंदबाजों को फायदा मिलते हुए दिख सकता है इस विकेट पर। रिजल्ट आना तय है अगर पांचों दिन मैच हुआ, लेकिन अगर बारिश हुई तो फिर बहुत मुश्किल होगा। अगर मान लीजिए कि ओवर्स कट गए तो फिर रिजल्ट लाना भी कई बार मुश्किल हो जाता है। बाकी ये वैसे है बैटिंग पैराडाइज विकेट, लेकिन ओवरकास्ट कंडीशन होने की वजह से गेंदबाजों का जलवा इस विकेट पर आपको देखने को मिल सकता है।